प्लीज सब्सक्राइब तो आप्डेट्स दोंट फिर्गे टो प्रेस बेल आइकोन इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे पाइपिंग आइसोमेटरिक ड्राइग को समझा जाए वीडियो शुरू करने से पहले हमें पाइपिंग आइसोमेटरिक सिंबॉल समझना होगा जिसके लिए मैंने अल्रेडी एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर आप इस वीडियो को टॉप राइट कौनर में क्लिक करके देख सकते हैं ये कोई डिजाइन आइसोमेटरिक नहीं है जो PNID से डिजाइन किया हो ये आइसोमेटरिक सिर्फ एक्स्पें करने के लिए बनाई गई है ताके इसमें ज़ादा से ज़ादा पाइपिंग कंपोनेंट कवर हो सके तो चलिए शुरू करते हैं पाइप लाइन नंबर से आम तोर पर सिर्फ एक पाइप लाइन नंबर रिप्रेजेंट करते हैं पाइपिंग आइसोमेटरिक में इस ड्राइंग में रैट कलर पाइप के लिए यूज किया गया है फिटिंग्स ग्रीन कलर में है जैसे अल्बो, टी, रिड्यूसर, फ्लैंच, एट्सेटरा इन सारी फिटिंग को पाइप से कनेक करने के लिए वेल्ड स्क्रूट जैसे जॉइंट का यूज किया जाता है उसके बाद ब्लू कलर में वाल्फ देख सकते हैं जो फ्लो को कंट्रोल करता है लाइन्स कम्प्लीट होने के बाद पाइप सपोर्ट की जरुरत होती है जो पाइप को सपोर्ट करते हैं उसके बाद डाइमेंशन और एलिवेशन की जरुरत होती है जिससे pipe की length या elevation पता कर सके और सबसे आखिर में from to information मतलब line कहां से आ रही है और कहां जाने वाली है उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो like, share और subscribe करना न भूले धन्यवाद